नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और आपके साथ मैं हूं ज्ञानेंद्र। देखिए, bpsc अभ्यर्थी अब मानने को तैयार नहीं है। जी हां, bpsc अभ्यर्थी कुछ देर पहले उन्होंने bpsc कार्यालय का घेराव किया था, लेकिन अब वो सीधे सीएम आवास की ओर रुख कर गए हैं। जी हां, सीएम आवास को घेरने के लिए आगे बढ़ने लगे हैं। ये सबसे पहले कशिश पर देखिए एक्सक्लूसिव वीडियो।
से मुलाकात करने के लिए जा रहे हैं, अपनी बात को रखने के लिए जा रहे हैं। क्या कहिएगा? आगे आगे आगे,
अरे धीरे धीरे चलिए।
जा रहे हैं। सड़सठवीं में जिस तरीके से मामले निकल कर सामने आए हैं, लगातार पहले पेपर लीक और उसके बाद अब रिजल्ट के बाद
कहना है कि bpsc पदाधिकारी ने उन लोगों की बात नहीं सुनी, ये लोग आंदोलन करते
तो आपने देखा कितने उग्र हैं छात्र। छात्रों का कहना है कि से कि bpsc में भरपूर धांधली हो रही है, जिसके कारण से छात्रों का भविष्य अधर में लटका हुआ है, छात्रों का भविष्य अंधकारमय हो चुका है। लगातार इस तरीके की अनियमितता बरती जा रही है, जिससे छात्रों में असंतोष है। इससे पहले ही आपको बता दें कि इससे पहले ही वो लोग bpsc कार्यालय का घेराव किए थे। इस दौरान कई प्रकार के नारेबाजी कर रहे थे। वो लोग मांग कर रहे हैं कि पूरे मामले की जांच सी बी आई से कराई जाए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। एक सवाल को ही bpsc आयोग क्यों मान रहा है? छात्रों का कहना है कि सिर्फ एक सवाल को ही गलत क्यों मान रहा है, जबकि सवाल नौ गलत हैं और नौ सवाल को गलत मानते हुए अगर आयोग फिर से रिजल्ट जारी करता है तो निश्चित है कि बड़ी संख्या में छात्र और पीटी एग्जाम पास कर जाएंगे। लेकिन आयोग मनमानी कर रहा है, इसको लेकर के वो लोग सीधे सीएम आवास की ओर बढ़ गए हैं। जी हाँ, मैं बता रहा हूं आपको कि वो लोग सीएम आवास घेराव करने के लिए बढ़ गए हैं। अब देखने वाली बात होगी कि सीएम तक इनकी आवाज पहुंचती है या नहीं पहुंचती है, क्योंकि कुछ देर पहले जब bpsc कार्यालय के पास ये लोग आंदोलन कर रहे थे, उस दौरान नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा पहुंचे थे और उन्होंने सरकार से मांग की थी कि अगर छात्रों की बात सरकार नहीं सुनती है तो बीजेपी इन लोगों के साथ सड़क पर उतरेगी और आंदोलन का साथ देगी। बने रहिए kashish news के साथ। अगर इस वीडियो को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक कर लीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। धन्यवाद।